हाई फ्रेंड्स और वेल्कुम टू मैं चैनल अट्मार ब्यूटी विंटर्स का मौसम चल रहा है और ऐसे में बहुत सारी प्रॉब्रम्स आने लगती हैं बालों को लेके बदलते हों मौसम में बाल जड़ने ही लगते हैं और कभी-कभी तो यसा ही फील होने लगता है कि सारक तो आपको घबाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है क्योंकि मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूं कुछ ऐसी होम रेमेडी जिन्हें यूज करके आप अपने बालों का जढ़ना बहुत कम कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आए या आपके बाल जढ़ने कम हो जा जो विदाओ टार्ण बादियों और तो हमारी फोस्ट अमेडी है मेति ताना मेति डाना आप सबी लोगों की केचेन में आम-शॉर जरूर मिलेगा तो उस मेति दाना को आपको लगबग आदा बाउल मेति दाना लेना है तो मैं है आपर आपको मीडियम लेंध के हैर्स के ल कर सकते हैं उसे आप पूरी रात के लिए पानी भर कर छोड़ दीजिए मतलब उसे सोक करना है पूरी रात अगले दिन आपको उसका सारा पानी निकाल देना है और मेथी दाना को ग्राइंड करकर उसका पेस्ट बना लेना है जब आप मेथी दाना को ग्राइंड करेंगे तो इसमें थोड़ा सा पानी डालने और आप देखेंगे कि ये मेती दाना जितना अपने भिगोया था उसे जस्ट डबल हो जाएंगा तो ये मीडियम है लेंद्ध वाले लोगों के लिए इनफ है अब आप इस पेस्ट को अपने स्कैल्ब और अपने सारे बालों पर अच्छे से रहने दें और उसके बाद नॉर्मल वाटर से अपने बालों को धो लें शैंपू करने की जरूरत नहीं है ऐसा आपको वीक में कम से कम तीम बार करना है आपके बाल बहुत जल्दी ज़ड़ने बंत हो जाएंगे हमारी नेक्स रेमेडी है आनियन आनियन बालों को ज़ड़ और उसको grind करके और squeeze करके उसका juice निकाल लीजिए इसे अपने scalp पर apply कीजिए नहाने से पहले और 30 मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए उसके बाद अपने बालों को शैंपू कर लीजिए या फिर आप इस रेमेडी को दूसरी तरीके से भी use कर सकते हैं आपको करना क्य होगा आपको एक प्याज का रस लेना है और उसमें दो टेबल स्पून मिलाना है अलोविरा जैल और एक टेबल स्पून ओलिव और इस मिक्शर को अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद अपने scalp पर लगाए मसाज दें और इसे भी 30 मिनिट के लिए ऐसे ही आपको कर सकते हैं यह दोनों ही रेमेडी बहुत एफेक्टिव है लेकिन अगर आप ऑईल यूज करते हैं तो विंटर में वह बहुत अच्छा होता है आपके scalp को moisturize भी करता है तो ऑईल वाला मैं प्रेफर करूंगी कि ऑईल वाला जो रेमेडी मैं आने अभी आपको बताय पोवला अगर आप यूज करेंगे विंटर में तो बहुत जल्दी आपके बाल जड़ने बंद हो जाएंगे अब बारियाती है हमारे नेक्स्ट रेमेडी की जो की है बीट रूट लीव्स यानि की चुकंदर की पत्तियां आपको करना क्या है बग-बग मुठी बड़ चु 15-20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें 15-20 मिनट के बाद आप अपने बालों को वाश कर सकते हैं ऐसा आपको वीक में 2-3 बार करना है जिससे कि आपके बाल जड़ने बहुत जल्दी कम हो जाएंगे हमारी नेक्स्ट रेमेडी है कोकोनट मिल्क आपको करना क्या होगा एक ब चोड़ दें और उसके बाद अपने बालों को वाश कर लें नॉर्मल वाटर से अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसे घर भी बहुत असानी से रेडी कर सकते हैं आपको करना क्या होगा कि एक फ्रेश कोकोनट लेना है उसे ग्रेट कर लेना है ग्रेट करने के लिक्विड आता है उसे ही कोकोनट मिल्क कहते हैं तो यह सिंपली घर पर भी तयार हो जाता है आप इसे बालों पर लगाए आपके बाल जड़ने बहुत जल्दी काम हो जाएंगे हमारी नेक्स रेमेडी है ग्रीन टी आपको करना क्या होगा अगर आपके पास ग्रीन टी ब करने जाएं तो इस पानी को सबसे पहले अपने बालों पर डाले थोड़ी देर मसाज दे और उसके बार अपने बालों को नॉर्मल वाटर से धो लें इससे भी आपके बाल जड़ने बहुत ही कम हो जाएंगे ऐसा आपको वीक में तीन से चार बार रिपीट करना है जिससे क कि आपके बाल जड़ने बिल्कुल बंध हो जाएंगे तो फ्रेंट्स ये थी कुछ होम रेमेडी जो मैंने आज आपके साथ शेयर करीं जिससे की विंटर्स में आप अपने बाल जड़ने से रोक सकते हैं अगर इन में से आपको कोई भी रेमेडी एफेक्टिव लगी हो य